नमस्कार, स्वागत है आपका आज के ताज़ा और बड़ी समाचारों में। तो आइए जानते हैं खबरों को बारी बारी से। अगर इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि सभी प्रकार के latest news की जानकारी मिलती रहे। भारतीय रेलवे ने बढ़ा दिया किराया, कल से होगा लागू। जी हां, आपको बता दें कि महंगाई के मोर्चे पर आम जनता के लिए एक बुरी खबर आई है। दरअसल 6 जनवरी से रेल से सफर करना महंगा होने जा रहा है। भारतीय रेलवे ने कोरोना महामारी के कारण रुकी हुई ट्रेनों को फिर से शुरू करने का निर्णय लिया है। ट्रेनों का नियमित संचालन 22 मार्च से शुरू हो रहा है। इस समय केवल कुछ ट्रेनों को परीक्षण के तौर पर ही चलाया जा रहा है। ट्रेनों का फिर से शुरू होना यात्रियों के लिए अच्छी खबर है, मगर यात्रियों को रेलवे ने महंगे किराए का झटका भी दिया है। रेल यात्रियों को अब अतिरिक्त पैसे खर्च करने होंगे। रेल का बढ़ा हुआ किराया 6 जनवरी से लागू हो जाएगा। इसके अतिरिक्त रेल विभाग ने रिजर्वेशन अनिवार्य कर दिया है। केवल रिजर्व सीटों वाले यात्रियों को ही सफर करने की अनुमति दी जाएगी और बिना रिजर्वेशन वाले लोग ट्रेन में यात्रा नहीं कर पाएंगे। ऐसा यात्रियों की भीड़ कम करने के लिए किया गया है। रेलवे के नए दिशा निर्देशों के अनुसार कोई यात्री कितना भी लंबी दूरी यात्रा कर रहा हो, उसके लिए रिजर्वेशन आवश्यक होगा। यात्री टिकट विंडो की मदद से रिजर्वेशन कर सकते हैं, जो ट्रेन के निर्धारित आगमन से आधे घंटे पहले खुल जाएगा। टिकट विंडो पर भीड़ से बचने के लिए आप ऑनलाइन रिजर्वेशन भी कर सकते हैं। बर्ड फ्लू के कारण केरल के 2 जिलों में मुर्गी और बत्तखों को मारने की कार्रवाई शुरू। जी हां, आपको बता दें कि बर्ड फ्लू की रोकथाम के लिए केरल के 2 जिलों अलपुझा और कोझिकोड के कुछ हिस्सों में मंगलवार को मुर्गियों और बत्तखों को मारने की कार्रवाई शुरू की गई। आधिकारिक सूत्रों ने यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि प्रशासन द्वारा गठित त्वरित प्रक्रिया दल ने सरकार द्वारा निर्धारित दिशा निर्देशों के तहत मंगलवार सुबह से दोनों जिलों के प्रभावित क्षेत्र के 1 किलोमीटर की परिधि में बत्तखों, मुर्गियों और अन्य घरेलू पंछियों को मारने की कार्रवाई शुरू की। दोनों जिलों से भोपाल की प्रयोगशाला में भेजे गए नमूनों में बर्ड फ्लू की पुष्टि होने के एक दिन बाद से यह अभियान को शुरू किया गया। अलपुझा जिला प्रशासन ने कहा कि कटनाड क्षेत्र की 4 पंचायतों नेदुमुदी, ताकाजी, पल्लीपद और करुवता में अभियान शुरू किया गया, जो कि बुधवार शाम तक पूरा होने की संभावना है। इन्हीं इलाकों में बर्ड फ्लू के मामले सामने आए थे। एक अधिकारी ने कहा कि अकेले करुवता पंचायत में ही करीब 12,000 पंछियों को मारा जाएगा। प्रशासन के मुताबिक कोट्टायम जिले के नीदुर पंचायत में अब तक करीब 3,000 पंछियों को मारा जा चुका है। नीदुर के एक बतख पालन केंद्र में बर्ड फ्लू वायरस संक्रमण के कारण करीब 1,700 बतखों की मौत हो गई थी।
ब्रिटिश पीएम बोरिस जॉनसन का भारत दौरा रद्द, गणतंत्र दिवस के कार्यक्रम के लिए थे आमंत्रित। जी हां, आपको बता दें कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने इस महीने के आखिर में होने वाले अपने भारत दौरे को रद्द कर दिया है। बोरिस जॉनसन को इस साल 26 जनवरी को भारत के गणतंत्र दिवस के मौके पर बतौर मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल होना था। अब वो भारत नहीं आ रहे हैं। ब्रिटेन में बढ़ते coronavirus के नए स्ट्रेन के प्रकोप को देखते हुए पीएम बोरिस जॉनसन ने अपना भारत दौरा रद्द कर दिया है। वे इस बार गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होने वाले थे, लेकिन ब्रिटिश पीएम बोरिस जॉनसन ने आज सुबह PM Modi से फोन पर बात कर भारत दौरे पर आने में असमर्थता जताई। उन्होंने PM Modi से कहा कि पिछली रात coronavirus के नए स्ट्रेन की वजह से lockdown लगाना पड़ा है, इसलिए उनका ऐसे वक्त में ब्रिटेन में रहना जरूरी है, इसलिए वो गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल नहीं हो सकेंगे। दिल्ली में लगातार तीसरे दिन हुई बारिश, न्यूनतम तापमान में 6 डिग्री का उछाल। जी हां, आपको बता दें कि राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में मंगलवार को लगातार तीसरे दिन भी कुछ जगहों पर बारिश हुई और न्यूनतम तापमान सामान्य से 6 डिग्री अधिक 13.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। भारतीय मौसम विभाग ने यह जानकारी दी। सफदरजंग वेधशाला ने बताया कि सोमवार 8:30 बजे और मंगलवार सुबह 8:30 बजे के बीच 4.7 मिलीमीटर बारिश हुई। मौसम विभाग ने बताया कि दिल्ली में कहीं हल्की और कहीं मध्यम बारिश हो सकती है और गरज के साथ छींटे भी पड़ सकते हैं। राष्ट्रीय राजधानी के कुछ हिस्सों में ओले पड़ने का भी अनुमान है। पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव के कारण हुई बारिश से शहर में ठंड की स्थिति में सुधार हुआ है। दिल्ली में शुक्रवार को न्यूनतम तापमान 1.1 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया था, जो 15 साल में सबसे कम था। घना कोहरा छाए रहने के कारण दृश्यता 0 मीटर हो गई थी। गोल्ड 51,000 के करीब पहुंचा, चांदी भी हुई महंगी। जी हां, आपको बता दें कि भारतीय बाजारों में आज भी गोल्ड के भाव में तेजी दर्ज की गई और ये 51,000 रुपये प्रति 10 ग्राम के करीब पहुंच गया। दिल्ली सराफा बाजार में मंगलवार को सोने का भाव 335 रुपये प्रति 10 ग्राम बढ़ गया। राजधानी दिल्ली में 99.9 ग्राम शुद्धता वाले सोने का नया भाव अब 50,969 रुपये प्रति 10 ग्राम हो गया है। इसके पहले कारोबारी सत्र में सोने का भाव 50,634 रुपये प्रति 10 ग्राम पर बंद हुआ था। चांदी की बात करें तो मंगलवार को इसमें मामूली तेजी दर्ज की गई। दिल्ली सराफा बाजार में आज चांदी की कीमतों में महज 382 रुपये प्रति किलोग्राम की बढ़त दर्ज की गई। अब इसके दाम 69,693 रुपये प्रति किलोग्राम पर पहुंच गए हैं। 1 फरवरी को पेश होगा केंद्रीय बजट। संसद का बजट सत्र 29 जनवरी से होगा शुरू।
जी हां, आपको बता दें कि संसद का बजट सत्र 29 जनवरी से शुरू होगा। इसका पहला चरण भाग 15 फरवरी तक चलेगा, जबकि दूसरा भाग 8 मार्च से 8 अप्रैल तक होगा। वहीं केंद्रीय बजट 1 फरवरी को पेश किया जाएगा। सूत्रों ने संसदीय मामलों की मंत्रिमंडल समिति CCPA की सिफारिशों का हवाला देते हुए बताया कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद 29 जनवरी को संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करेंगे और 1 फरवरी को केंद्रीय बजट पेश होगा। संसद के बजट सत्र के दौरान कोविड-19 से संबंधित सभी दिशा निर्देशों का पालन किया जाएगा। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट 2021-22 को लेकर इंफ्रास्ट्रक्चर, एनर्जी और जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र के शीर्ष विशेषज्ञों के साथ बजट पूर्व सलाह मशविरा पूरा कर लिया है। बता दें कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण 14 दिसंबर 2020 से अलग अलग सेक्टर से जुड़े शीर्ष विशेषज्ञों के साथ बजट पूर्व चर्चा कर रही हैं। वित्त मंत्रालय के मुताबिक coronavirus महामारी के मद्देनजर इस बार सभी बजट पूर्व बैठकें वर्चुअली हो रही हैं। वित्त मंत्री ने हाल ही में कहा था कि आगामी बजट में इंफ्रास्ट्रक्चर पर सरकारी खर्च को बनाए रखने पर जोर दिया जाएगा। जो बाइडन के राष्ट्रपति पद की शपथ लेने से पहले डोनाल्ड ट्रंप छोड़ देंगे अमेरिका। जी हां, आपको बता दें कि अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप एक और आए दिन कहते फिर रहे हैं कि वो चुनाव में नहीं हारे हैं और वे नतीजों को लगातार चुनौती देते रहेंगे। हालांकि इस बीच यह भी अटकलें लगनी शुरू हो गई हैं कि अब वे अमेरिका को छोड़कर किसी और देश जा सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप के बारे में यह भी कहा जा रहा है कि 20 जनवरी 2021 को जो बाइडन के राष्ट्रपति पद की शपथ लेने के बाद वे देश छोड़कर चले जाएंगे। यह अटकलें तब और तेज हो गई जब यह सूचना आई कि 19 जनवरी को ट्रंप के इस्तेमाल किए जाने वाले अमेरिकी सेना का विमान स्कॉटलैंड में उतरने वाला है। बता दें कि स्कॉटलैंड में ट्रंप का एक गोल्फ रिजॉर्ट भी है। स्कॉटलैंड के प्रेस्टविक एयरपोर्ट को यह सूचना दी गई कि अमेरिकी सेना का बोइंग 757 विमान के 19 जनवरी को उतरेगा। इस तरह से बाइडन के राष्ट्रपति बनने से ठीक पहले डोनाल्ड ट्रंप स्कॉटलैंड पहुंच जाएंगे। यह अटकलें ऐसे समय पर आई जब अमेरिका में कहा जा रहा है कि ट्रंप वर्ष 2024 में फिर से चुनाव लड़ने के बारे में ऐलान बाइडन के शपथ वाले दिन राष्ट्रपति के एयरफोर्स वन विमान में करेंगे। 31 जनवरी 2021 तक बढ़ाई गई सभी अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइट्स पर लगी रोक। जी हां, आपको बता दें कि दुनिया भर में फैले coronavirus के प्रकोप के चलते भारत सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर लगे प्रतिबंध को 31 जनवरी 2021 तक बढ़ा दिया है। ये प्रतिबंध स्पेशल फ्लाइट्स और इंटरनेशनल एयर कार्गो परिचालन पर लागू नहीं होगा। विमानन नियामक DGCA ने बुधवार को यह जानकारी दी। हालांकि मामला दर मामला के आधार पर सक्षम प्राधिकारी चुनिंदा मार्गों के लिए उड़ानों की अनुमति दे सकते हैं।
coronavirus महामारी के कारण 23 मार्च से नियमित अंतर्राष्ट्रीय यात्री विमान सेवा स्थगित है। हालांकि वंदे भारत अभियान तथा एयर बबल व्यवस्था के तहत मई से कुछ निश्चित देशों के लिए विशेष अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के संचालन की इजाज़त है। भारत ने America, Britain, Saudi Arabia, Kenya, Bhutan, France समेत 24 देशों के साथ एयर बबल समझौता किया है। डीजीसीए ने यह भी कहा कि इसका मालवाहक विमानों के संचालन पर कोई असर नहीं पड़ेगा। उड्डयन मंत्री ने बुधवार को ही ब्रिटेन में फैल रहे coronavirus के स्ट्रेन के मद्देनजर ब्रिटेन की फ्लाइट्स पर लगाई अस्थायी रोक को 7 जनवरी 2021 तक के लिए बढ़ा दिया है। 7 महीने बाद एक दिन में कोरोना से सबसे कम मौत दर्ज, 24 जून के बाद सबसे कम आए कोविड-19 केस। जी हां, आपको बता दें कि भारत में लगातार चौथे दिन कोविड-19 के 20,000 से कम मामले सामने आने के बाद देश में संक्रमण के मामले बढ़कर 1,03,56,844 हो गए, जिनमें से 99.75 लाख से अधिक लोग संक्रमण मुक्त हो चुके हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा जारी किए गए ताज़ा आंकड़ों के अनुसार एक दिन में कोविड-19 के 16,375 नए मामले सामने आए हैं। वहीं 201 लोगों की मौत के बाद मृतकों की संख्या बढ़कर 1,49,850 हो गई है। देश में 7 महीने के बाद एक दिन में कोरोना के कारण सबसे कम मौतें दर्ज हुई हैं। वहीं 24 जून के बाद सबसे कम मामले सामने आए हैं। आंकड़ों के अनुसार कुल 99,75,958 लोगों के संक्रमण मुक्त होने के साथ ही देश में मरीजों की ठीक होने की दर बढ़कर 96.32% हो गई है।